Hello everyone, welcome to IAS Origin. This is Anubhav Deepani, faculty at IAS Origin. World War One खत्म होता है और जर्मनी और उसके जो दूसरे अलायंसेस हैं वो इस वर्ल्ड वॉर वन को हार जाते हैं। यूएसए, यूएसएसआर, ये सारी कंट्रीज जीत जाती हैं, लेकिन ये जो हारने वाली कंट्रीज हैं उन्हीं पर पूरा का पूरा एलिगेशन और आरोप लगा दिया जाता है कि ये जो वर्ल्ड वॉर वन हुआ है वो सिर्फ आप लोगों की वजह से हुआ है। और जीतने वाली कंट्रीज ये कहती हैं कि हमारा जो नुकसान हुआ है वर्ल्ड वॉर वन में वो जर्मनी और जर्मनी के अलायंसेस की वजह से हुआ है। तो आपका जो यानी हारने वाली कंट्रीज का जो नुकसान हुआ है उसका पैसा तो आप खुद ही देखिए, लेकिन जीतने वाली कंट्रीज का जो नुकसान हुआ है उसका भी पैसा जर्मनी और उसके दोस्त जो देश थे वो सारे के सारे भरेंगे। इसे हम लोग कहते हैं रेपरेशंस। और ये सारी की सारी ह्यूमिलेटिंग कंडीशन जर्मनी और उसके अलायंस ग्रुप पर लगाई गई थी Treaty Of Versailles में, जो कि आगे चलकर एक बहुत बड़ा ब्लंडर बनती है और एक बहुत बड़ा रीजन भी बनती है जिसके थ्रू वर्ल्ड वॉर टू भी शुरू हुआ था। समझने की कोशिश करते हैं कि Treaty Of Versailles के होने से जहां पर एक चीज ये मानी गई थी कि शायद जितनी भी कॉम्प्लिकेशंस है वर्ल्ड वॉर वन की वो सॉल्व हो जाएंगी, लेकिन इस Treaty Of Versailles ने उस कॉम्प्लिकेशन को और भी ज्यादा बड़ा बना दिया। तो ये जो Treaty Of Versailles है जो आपको ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून नाइनटीन हंड्रेड नाइनटीन को स्टैब्लिश या देखने को मिलती है, यहां पर सबसे पहले तो ये कहा गया कि जितनी भी सेंट्रल पावर्स हैं, यानी जो कंट्रीज वॉर हार चुकी थी, उनको गिल्ट ऑफ वॉर के लिए जिम्मेदार बनाया गया। ये, यानी कि ये कहा गया कि सेंट्रल पावर्स की वजह से ही वर्ल्ड वॉर वन हुआ है। और सेंट्रल पावर्स में भी सबसे ज्यादा जो एलिगेशंस लगाए गए वो यहां पर जर्मनी पर लगाए गए। इसके अलावा जो सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप की कंट्रीज थी उनकी बॉर्डर्स को चेंज कर दिया गया। अफ्रीका की जो बॉर्डर्स थी उनको फिर से रीड्रॉ कर दिया गया, क्योंकि देखो ब्रिटिशर्स हमेशा से यही करते हैं कि जब भी किसी कंट्री को आजाद करना रहता है उसको दो तीन टुकड़ों में बांट के चले जाते हैं। जैसा इंडिया के साथ सिनेरियो हमें देखने को मिला है वैसे ही दूसरी कंट्रीज के साथ भी देखने को मिलता है। और ये जो बेसिकली इररेशनल तरीके से हमको यहाँ पर बॉर्डर्स को रीड्रॉन किया गया था उसके जो बुरे इफेक्ट्स हैं वो आज तक हमको ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में देखने को मिलते हैं। So IAS Origin is coming up with the new UPSC GS batch, जिसमें आपको लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड लेक्चर, आपको बहुत सारा एक्सेस में मिलेगा, हार्ड कॉपी मटेरियल जो आपके घर तक आपको पहुंचाया जाएगा, डाउट रिजोल्यूशन क्लासेस और टॉपर सेशंस और आंसर राइटिंग जैसे बहुत सारे फीचर्स हैं। सभी फीचर्स को डिटेल में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उसे क्लिक करिए और IAS Origin के ऑफिशियल नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए। वहीं इसके अलावा बहुत ज्यादा हैवी रेपरेशंस जो है वो जर्मनी पे लगाए गए, यानी जर्मनी को यह कहा गया कि आप तो सेंट्रल पावर के लीडर थे, तो अलाइड पावर्स का जितना भी नुकसान हुआ है वो सारा का सारा जर्मनी पे करेगा। जर्मनी की जो कोल की माइंस थी या फिर दूसरे मिनरल्स की माइंस थी, जर्मनी का जो नदियों का इलाका था, जो वाटर बेसिन थी, रिवर बेसिन थी, यहाँ तक कि जो फॉरेस्ट रिसोर्सेस की जमीन थी, वो सारी की सारी जर्मनी से ले ली गई। चीजों की इतनी कमी हो चुकी थी जर्मनी में कि वहाँ का इन्फ्लेशन रेट लिटरली 300% तक पहुँच चुका था। जंपिंग इन्फ्लेशन वाला सिनेरियो हमें वहाँ पर देखने को मिल रहा था। और कहीं ना कहीं जर्मनी को जो ये रेपरेशंस देने पड़े थे वो एक बहुत बड़ा रीजन था वर्ल्ड वॉर टू के होने का। और जब वर्ल्ड वॉर टू में भी जर्मनी हारता है तो हम ये देखते हैं कि जर्मनी पे फिर से रेपरेशन लगा दिया जाता है और वो रेपरेशंस इतने ज्यादा थे कि वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू के वो रेपरेशन जर्मनी ने हाल ही में 15 साल पहले 2010 में पे करके खत्म किए हैं। अब यहाँ पर हैवी रेपरेशन तो जर्मनी पे लगाई गए, लेकिन यहाँ पर जर्मनी की जितनी भी कॉलोनीज थी अफ्रीका में, टोगो, कैमरून एटसेट्रा एटसेट्रा, वो सारी की सारी जो कॉलोनीज हैं वो यूके ने और फ्रांस ने आपस में डिवाइड कर ली। हाँ, यहाँ पर यूएसए ने बेसिकली कोई कॉलोनी नहीं ली क्योंकि यूएसए का यहाँ पर फंडा बिल्कुल क्लियर था। यूएसए ने कहा था कि भाई मैं तो खुद ही दूसरी कंट्री का एक टाइम पे कॉलोनी रह चुका हूँ, तो मुझे पता है कि किसी कंट्री को कॉलोनी बनाना is not a good thing. तो यूएसए ने तो किसी भी कंट्री को एज अ कॉलोनी ट्रीट नहीं किया, लेकिन यूके और फ्रांस जो है उन्होंने जर्मनी की कॉलोनीज को आपस में बेसिकली बांट दिया। अब ये जो आपका वर्ल्ड वॉर वन है इसे ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर भी कहा जाता है, क्योंकि बहुत सारे बड़े-बड़े डिक्टेटर्स और बड़े-बड़े एम्पायर जो है इस वर्ल्ड वॉर वन में खत्म हो गए। एग्जाम्पल के तौर पे जर्मन एम्पायर जो था होहेनज़ोलर्न, वो पूरी तरीके से खत्म हो गया। आपका ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर जो हैब्सबर्ग था वो पूरी तरीके से खत्म हो गया। रशियन एम्पायर की जो जार डायनेस्टी थी जिसे रोमानोव के नाम से जाना जाता था वो खत्म हो गया। ऑटोमन एम्पायर टर्की का जो खलीफा मूवमेंट था वो पूरी तरीके से अबॉलिश कर दिया गया। अगर आपने मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री थोड़ी बहुत भी पढ़ी है तो आपको पता होगा कि इंडिया में जो बेसिकली अली ब्रदर्स मूवमेंट चला रहे थे, जहाँ पर हिंदू मुस्लिम की यूनिटी बाद में महात्मा गांधी ने क्रिएट करने की कोशिश की थी, वो इसी इंसिडेंट से रिलेटेड था। लेकिन इसके अलावा बहुत सारी जो कंट्रीज हैं वो भी नई नई यहाँ पर बनी हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर जब हैब्सबर्ग एम्पायर पूरी तरीके से खत्म हुआ तो इस एम्पायर को तोड़ के छोटी-छोटी कंट्रीज बना दी गई, जैसे ऑस्ट्रिया, हंगरी, यूगोस्लाविया, चेकोस्लोवाकिया और दूसरी और अलग-अलग एम्पायर से कंट्रीज बनी, जैसे Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Finland. ये अलग-अलग कंट्रीज हैं जो वर्ल्ड वॉर वन के बाद अलग हुई हैं और बहुत ज्यादा इफेक्ट्स हमें वर्ल्ड वॉर वन के देखने को मिलते हैं। जैसा कि <clears throat> एक वक्त पर वॉर का जो ग्लोरिफिकेशन किया जाता था, यानी कि रोमांटिसिज्म किया जाता था, वो पूरी तरीके से खत्म हो गया। लोगों ने एक्चुअली में असली चेहरा देख लिया वर्ल्ड वॉर का कि जब वर्ल्ड वॉर होता है तो किस तरीके की भयानक तस्वीर हमें देखने को मिलती है। तो वो ग्लोरिफिकेशन खत्म हो गया। इकोनॉमिक लॉस पूरे के पूरे यूरोप को हुआ, जहां पर यूके एक ऐसी सिचुएशन में बैठा करता था जहां पर वो लोगों को उधार देता था। अब यूके एक ऐसी सिचुएशन में आ चुका था जहां वो लोगों से उधार लेने लगा था। लेकिन एक कंट्री थी जिसको सबसे ज्यादा फायदा हुआ, वो था यूएसए, क्योंकि यूएसए की एंट्री तो वर्ल्ड वॉर वन में बहुत लेट हुई थी 1917 में, और तब तक तो यूएसए अपना पूरा का पूरा रॉ मटेरियल बस बेचा करता था। तो यूएसए ने इतना पैसा कमा लिया था और मिलिट्री पावर इतनी ज्यादा स्ट्रांग हो गई थी कि यूएसए धीरे धीरे सुपर पावर और ग्लोबल पावर की तरफ बढ़ने लगता है। और इसके बाद लीग ऑफ नेशन को यहां पर एस्टैब्लिश किया गया। ये एक फर्स्ट इंटरनेशनल ग्रुप था वर्ल्ड की हिस्ट्री में, और इस लीग ऑफ नेशन को यहां पर सिर्फ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी कि चाहे जो हो जाए लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर मत होने देना। और हमें पता है कि second world war first of September 1939 से स्टार्ट हुआ है, यानी कि लीग ऑफ नेशन जो है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी तरीके से नहीं निभा पाया। अब एक और चीज यहां पर हमें देखने को मिलती है कि वर्ल्ड वॉर वन के वक्त पर जो इंडिया है वो ब्रिटिशर्स की कॉलोनी थी, यानी कि जो Indianarmy थी, जो इंडियन सिपाही या सीपॉइज थे, वो भी वर्ल्ड वॉर वन में लड़े थे ब्रिटिशर्स की तरफ से ही। अगर आप ये देखें तो टोटल 13 मिलियन इंडियंस जो हैं उन्होंने ब्रिटिश एम्पायर को वर्ल्ड वॉर वन में सर्व किया था। इनकी पोस्टिंग अलग-अलग जगह पे हुई थी, फ्रांस, मिडिल ईस्ट, मेसोपोटामिया जिसे आज हम लोग इराक के नाम से जानते हैं, इजिप्ट, यहां पर सारे के सारे इंडियन सोल्जर्स को रखा गया था। करीबन पचास हजार इंडियन सिपाही इस वर्ल्ड वॉर वन में शहीद हुए थे और उन्हीं सिपाही के लिए ब्रिटिशर्स ने बाद में इंडिया गेट बनवाया था, जिसे वॉर मेमोरियल की तरह ट्रीट किया जाता है। लेकिन ये जो आपकी वर्ल्ड वॉर वन की कहानी है, ये वर्ल्ड वॉर वन पे ही खत्म नहीं होती है। ये कहानी तब तक चलती है जब तक आपका वर्ल्ड वॉर टू शुरू होकर खत्म नहीं हो जाता, और तभी वो पूरी कहानी पूरी होती है। और उसके बाद ही हमें यहां पर दो सुपर पावर यूएसएसआर और यूएसए देखने को मिलते हैं और कोल्ड वॉर का एक वक्त शुरू होता है, और वो कोल्ड वॉर भी तब जाकर खत्म होता है जब 1991 में यूएसएसआर जो है पंद्रह अलग-अलग कंट्रीज में टूट के बिखर जाता है, जिसमें सबसे बड़ी कंट्री जो है वो रशिया निकल कर आती है। तो इसी तरीके की इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को डिटेल में और आसान भाषा में अगर आपको समझना है, जो आपकी UPSC Civilservices Examination की प्रिपरेशन को और इजी बनाएगी, so for that please stay tuned to IAS Origin. I will see you in the next video. Thank you very much.